Hello Friends, मैं हूं तन्मय, स्वागत है मेरा इस YouTube channel Tanmay Self Creation को। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आज आपके बढ़िया सा चीज बनाकर दिखाऊंगा। तो काफी सारा सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट करके बताया कि सर वो जो डीजे लाइट तैयार होता है और उसका ऊपर एक सर्किट बनाइए जो जिसके मदद से हम डीजे लाइट तैयार कर सकते हो। तो दोस्तों डीजे लाइट तो हम बनाएंगे, उसके लिए एक सर्किट चाहिए। तो उसका जो इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स को लेकर, जो रजिस्टर कैपेसिटर कौन सा वाला आईसी को लेकर हम उसको जो डीजे लाइट तरह बनाएंगे उसके लिए एक सर्किट चाहिए। तो उसका बेसिक चीज हमको पहले जानना होगा, उसके बाद उसी सर्किट को लेकर हम कैसे तरह लाइट बनाएंगे उस हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो इसलिए मैं आज आपको बताऊंगा बढ़िया सा सर्किट। तो वो जो सर्किट आपने देखा होगा जो आपका बाइक में और उसका जो कार वगैरह में जो भी हम व्हीकल यूज करते हैं तो उसके इंडिकेटर आप देखा होगा। तो इंडिकेटर कैसे तरह ब्लिंक करता है, तो वो कुछ समय जलता है और कुछ समय बंद होता है, उसके बाद फिर से कुछ समय जलता है, कुछ समय बंद होता है। तो वो जो सर्किट वहीं पे भी यूज होता है। और वो जो जिगजैग वाला लाइट होता है ना, वो जो देखा होगा जो डीजे वगैरह पीछे में जो लगा होता है, जिगजैग वाला जो भी लाइट होता है कि एक दो सॉरी जीरो वन जीरो वन ऐसे तरह होता है। जीरो मतलब ऑफ होगा, वन मतलब वो चलेगा तो ऑन होगा, तो जीरो वन जीरो वन ऐसे तरह एक होगा। तो ऑन ऑफ ऑन ऑफ ऐसे तरह जो होगा उसके लिए एक सर्किट चाहिए। तो वो सर्किट आज हम बनाएंगे। तो दोस्तों वो सर्किट हम बहुत सारा काम में लगा सकते हैं। तो पहले देखते हैं उसके लिए कौन कौन सा चीज हमको जरूरत है। कुछ भी इतना भी ज्यादा कंपोनेंट जरूरत नहीं है, मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीका से बताऊंगा उस सर्किट को बनाने के लिए। तो वो सर्किट आपको 40 से 50 रुपए में आपको वो आसानी से हो जाएगा। तो उसका डिटेल्स मैं बताऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो यहाँ पे Subscribe कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको दबाकर ऑल वाला Notification को प्रेस कर दीजिए। तो, तो जैसे तरह मैं ऐसे तरह नया नया वीडियो डालूंगा तो आपके पास सबसे पहले Notification पहुंच जाएगा। तो दोस्तों चलते हैं, शुरू करते हैं वीडियो को।
Tanmay Self Creation.
तो दोस्तों वो सर्किट को बनाने के लिए हमको पहले चाहिए एक, ये देखिए आपको एक आईसी का जरूरत पड़ेगा। तो इसको जो बोलते हैं हम, इसको पाँच सौ पंचावन का जो टाइमर आईसी होता है, तो ये इसका जो फुल नेम होता है एन ई पाँच सौ पंचावन पी। तो उसका हम ऐसे तरह बोलते हैं कि पाँच सौ पंचावन टाइमर आईसी इसको बोलते हैं। ये सर्किट के मदद से हम वो जो, जो टोटल सर्किट बनाएंगे ऑन ऑफ करने के लिए। तो ये सर्किट का डिटेल्स मैं बताऊंगा, इसका काम क्या है, क्या है, इसका जो, जो लीड निकल रहा है कि इसका जो पिन हम बोलते हैं, ये चार दूसरे तरफ चार है, टोटल आठ पिन होते हैं। वो आठ पिन का काम कैसे होता है, उसका कनेक्शन कैसे होता है, और उसके लिए चाहिए आपको एक जो Breadboard. तो ये Breadboard क्या होता है तो उसका ऊपर भी वीडियो डाल चुका हूँ, उसके यहाँ पे बोलने का कुछ जरूरत नहीं है, उसका कनेक्शन कैसे होता है तो उसका ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो डाल चुका हूँ। और ये आई बटन में क्लिक कीजिए और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसका ऊपर भी आप देख सकते हो वीडियो को। तो ये हमारा Breadboard चाहिए उसको कनेक्शन करने के लिए। और दोस्तों उसके लिए चाहिए हमारा हमको एक ये हमारा पोलर कैपेसिटर। तो कैपेसिटर का काम क्या होता है, ये कैपेसिटर एनर्जी को स्टोर करता है और उसको डिस्चार्ज भी करता है। तो ये इसका जो वैल्यू होता है हमारा, ये हमारा 25 वोल्ट, सॉरी 47 म्यू एफ का 25 वोल्ट का ये जो इसका रेटिंग होता है, तो उसका मैं बताऊंगा। और हमको एक चाहिए कि जो ये रजिस्टर चाहिए, ये वन के का रजिस्टर, वन के क्वार्टर वाट का एक रजिस्टर चाहिए हमको, एक ही चाहिए। और दोस्तों और ये जो हमारा एक वेरिएबल रजिस्टर, तो वेरिएबल रजिस्टर क्या होता है कि इसको मदद से हम उसका जो ऑन ऑफ ऑन ऑफ होगा उसका स्पीड को हम कम कम और ज़्यादा कर सकते हो। इसका भी कनेक्शन मैं बताऊंगा। ये हमारा वेरिएबल रजिस्टर, ये हमारा जो रेटिंग है टेन के का वेरिएबल रजिस्टर। तो उसके उसके बाद हमको एक ट्वेल्व वोल्ट जो उसका लोड मिलेगा, लोड करने के लिए कैसे पता चल गया कि ऐसे तरह हमारा ब्लिंक हो रहा है, ये एलईडी में ले रखा हूँ। तो उसके बाद हमको एक एडेप्टर चाहिए, ये जो बारह वोल्ट वन एम्पियर का जो हमारा एडेप्टर होगा। तो एडेप्टर के बाद उसको तार चाहिए, ऐसे तरह हमको तार चाहिए। मैं यहाँ पे टेम्परारी के लिए इसको कनेक्शन करूंगा, तो इसलिए मैं ये जंपर वायर लेकर रखा हूँ, क्योंकि मैं Breadboard की जगह ये हमारा आसानी से इसको यूज कर सकता हूँ। तो आप चाहिए तो डायरेक्ट ये जो Verroboard होता है वहीं पे भी आप लगा सकते हो। ये जो Verroboard की मदद से आप यहाँ पे सोल्डरिंग कर सकते हो परमानेंटली के लिए। तो उसको भी मैं कनेक्शन करके बताऊंगा तो कैसे तरह हम करेंगे, और मैं इसको जो Breadboard के अंदर मैं फिटिंग करके आपको दिखाऊंगा। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। दोस्तों शुरू करने से पहले आपको ये डायग्राम आपको दिखाना देखना होगा। तो इसको जो ये सर्किट को हम बोलते हैं multi vibrate circuit, multi vibrator circuit भी हम इसको बोलते हैं। तो इसका जो डायग्राम है उसका कनेक्शन कैसे करेंगे, ये है हमारा डायग्राम। तो इसको मैं थोड़े इसको बता देता हूँ कैसे तरह होता है।
तो दोस्तों
तो पहले मैं टाइमर का बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा जूम कर देता हूँ, यहाँ पे अच्छे से देखो। तो यहाँ पे जो आप देख रही है, ये है मेरा हाथ में जो है टाइमर है। तो टाइमर कैसे चिन्हेंगे कि हमारा ये जो टाइमर, ये तो दोनों तरफ से ये जो चार चार लेग होता है, तो इसको पकड़ेंगे कैसे और कैसे चिन्हेंगे कि इसका इनपुट कहाँ है, आउटपुट कैसा होगा और बीच में जो कनेक्शन होगा कैसे तरह होगा। तो ये टाइमर का आप देखिए, टाइमर का अंदर आपको एक कटिंग दिखा होगा। यहाँ पे देखिए, इसका ऊपर वाला इस साइड देखो और इस साइड देखो, इस साइड में एक प्लेन तरह जैसे दिख रहा है और इस साइड आपको एक कटिंग तरह दिखेगा। तो थोड़ा जूम भी कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे एक कटिंग तरह आप देख रही है। इस कटिंग के पास आपको एक डॉट मिलेगा, तो डॉट को आप मत देखिए, ये जो कटिंग देख रहे हैं ना, ये जो बीच में एक ऐसे तरह कटिंग हो रहा है, ये कटिंग आपको ऐसे ऊपर की तरह रखना पड़ेगा। ये टाइमर को ऐसे तरह आपको रखना पड़ेगा। देखिए ऐसे तरह मैं पकड़ रहा हूँ, सॉरी यहाँ पे देखिए ऐसे तरह मैं पकड़ रहा हूँ। पकड़ देने के बाद इसको ऐसे तरह मैं रखूंगा, मैं जहां भी रखूंगा ऐसे तरह रखूंगा, क्योंकि कटिंग मेरा ऊपर साइड रहेगा। देखिए ये बीच में रख देता हूँ, ये जो मेरा कटिंग साइड होता है ये ऊपर की तरह रहता है।
तो यहाँ पे जो कटिंग होता है, मैं यहाँ पे डायग्राम की तरह दिखा रहता हूँ। ये देखिए, ये जो मेरा डायग्राम होता है इस तरह मैं दिखा कर रखा हूँ। तो ये मेरा कटिंग चला गया। कटिंग जो साइड होता है उसका लेफ्ट साइड आपको दिखना पड़ेगा। तो जिस आईसी में मैं बात कर रहा हूँ तो उस आईसी का ये जो, ये तो मेरा पाँच सौ पंचावन वाला टाइमर हो गया। मान लो कि ये फोर जीरो वन सेवन और बहुत सारा भी आईसी होता है, तो उसको हम कैसे चिनेंगे कि ये मेरा, ये जो इस साइड में हम गिनूंगा कि ये मेरा एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर पिन है और दूसरी साइड जो भी पिन होगा। तो यहाँ पे आपको एक डॉट भी मिलेगा, तो इस यहाँ पे नहीं है ये डॉट, तो आप दूसरे वाला आईसी में ये डॉट आपको मिल जाएगा। तो उस डॉट जिस साइड होगा उस साइड से आपको गिनना शुरू करना होगा। तो जो भी साइड हम गिनेंगे तो उस साइड ही हमारा जो गिनना शुरू करना होगा। तो मेरा जो कटिंग होगा, ये जो कटिंग आप देख रही है, उस कटिंग को लेफ्ट साइड में आपको ऐसे तरह पकड़ना होगा और वहीं पे आपको लेफ्ट साइड दिखाना, इसको गिनना पड़ेगा। अच्छी से आपको सावधानी से यहाँ पे अच्छे से देखो और समझने के लिए कोशिश कीजिए, मैं बहुत ही आसानी से मैं बता रहा हूँ। तो एक दो तीन चार, मान लो कि ये मेरा लेफ्ट साइड में मेरा चार पिन होता है, तो ये मेरा एक दो तीन चार इसी तरह मैं लिखा रहा हूँ। ये जो मेरा पिन है एक दो तीन चार हो गया। और दूसरे साइड जो चार तरफ है फिर से मेरा नीचे से जाएगा, और जो दूसरा वाला जो टर्मिनल दूसरी साइड में जो भी टर्मिनल है नीचे से जाएगा। ये मेरा आ गया एक दो तीन चार इसी तरह आ गया, और यहाँ पे चलेगा पाँच छः सात आठ, इसी तरह हमारा जो काउंटिंग होगा। तो मेरा ये कटिंग साइड इस साइड है, तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, ये मेरा नीचे से जाएगा पाँच छः सात आठ, टोटल चला गया। उसका पिन डिस्क्रिप्शन बता दिया। उसके बाद उसका काम कैसे तरह करेंगे, तो इसका जो टाइमर का होता है, ये टाइमर इस तरह यहाँ पे रख देते हैं। तो ये टाइमर यहाँ पे मान लो कि यहाँ पे इंस्टॉल हो गया, तो यहाँ पे आपको दिखना पड़ेगा ये जो एक नंबर पिन है हमारा जो टाइमर को ग्राउंड, मतलब इसको हम नेगेटिव सप्लाई देंगे, उसका जो इनपुट जाएगा टाइमर को, तो ये जो आईसी को जाएगा, ये हमारा इनपुट जाएगा एक नंबर पिन में। और उसका जो अपोजिट साइड है, ये हमारा आठ नंबर पिन है, तो ये आठ नंबर पिन को हमारा वीसीसी जाएगा, मतलब ये जो हम जो पावर सप्लाई देंगे उसको जो इनपुट देंगे ये आठ नंबर पिन में देना होगा। तो इसका जो इनपुट देंगे, तो दोस्तों देखिए, जो भी कंपोनेंट आपको मार्केट में खरीद कर ले आइए उसका एक स्पेसिफिकेशन रहता है कि हमारा कंपोनेंट इतना वोल्टेज में चलेगा, इतना करंट में चलेगा, और उसका पावर रेटिंग कैसे, जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट हो या इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट हो, तो उसका एक पावर रेटिंग रहता है। तो इसी तरह भी ये पाँच सौ पंचावन जो टाइमर आईसी होता है, यहाँ पे भी एक पावर रेटिंग होता है कि हमारा ये जो वोल्ट, ये जो हमारा आईसी है, ये हमारा फाइव वोल्ट से ट्वेल्व वोल्ट में चलेगा। तो वो सभी आईसी हमारा फाइव वोल्ट से ट्वेल्व वोल्ट चलता है, तो ये भी इसी तरह फाइव वोल्ट से ट्वेल्व वोल्ट चलता है। तो आपको पता नहीं होगा तो जहाँ भी आप खरीद कर ले आई है तो वहीं पे आप पूछ लीजिए, वो बता देगा वो जो दुकानदार। तो ये जो फाइव फाइव वोल्ट से ट्वेल्व वोल्ट डीसी हमारा इनपुट रहेगा इस टर्मिनल के साथ, ये मेरा आठ नंबर जो पिन होता है। उसके बाद जो हो गया ये जो दो नंबर पिन है, दो नंबर पिन है हमारा ट्रिगर पिन। ट्रिगर पिन मतलब ये जो हमारा सर्किट को ऑन ऑफ ऑन ऑफ करेगा, तो इसको डिस्चार्ज करेगा और चार्ज करेगा, इसी तरह हमारा ट्रिगर पिन इसको बोलते हैं। ट्रिगर मतलब एक एक इसी तरह आपको ये जो होता है ट्रिगर पिन, इसे दो नंबर पिन होता है। तीन नंबर जो पिन होता है हमारा आउटपुट पिन होता है। तो ये जो हमारा इस जो टाइमर का तीन नंबर पिन होता है, ये हमारा आउटपुट करने के लिए। तो ये जो आउटपुट हमारा निकलेगा, ये हमारा ट्वेल्व वोल्ट डीसी आउटपुट निकलेगा। ट्वेल्व वोल्ट डीसी हमारा आउटपुट निकलेगा। तो ये हम पॉजिटिव भी निकलेगा, नेगेटिव वोल्टेज भी निकलेगा। तो ये जो हमारा जो आउटपुट होगा, हमारा जो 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 भी हमारा चाहिए हमको, जैसे तरह हमको यूज करेंगे ऐसे तरह हमारा आउटपुट निकलेगा। मान लो कि हम इसको जो लोड हम पड़ेगा तो इसका पॉजिटिव और नेगेटिव रहेगा, तो उसका पॉजिटिव को मान लो कि हम यहाँ पे दे देंगे, ये जो पॉजिटिव साइड यहाँ पे नेगेटिव दे देंगे, ये हमारा लाइट ग्लो करेगा। और यहाँ पे हम नेगेटिव दे देंगे, यहाँ पे पॉजिटिव दे देंगे, तो ये लाइट हमारा ग्लो करेगा। तो ये जो आउटपुट निकलेगा बोथ पॉजिटिव और नेगेटिव निकलेगा। तो इसके बाद जो होता है, ये मैं प्रैक्टिकली बात कर रहा हूँ, थ्योरेटिकल कौन सा कौन बोला रहा है मैं उसको नहीं देखता हूँ, प्रैक्टिकल जिस तरह काम कर रहा है मैं उसको आपको बता देता हूँ, क्योंकि हमारा जो काम में होता है प्रैक्टिकल में काम होता है। तो उसका जो चार नंबर पिन होती है एनाबल रीसेट, तो उसका पिन का नाम होता है एनाबल रीसेट, वो जो चार नंबर पिन होता है। उसके बाद जो पांच नंबर पिन होता है इसका कुछ काम नहीं है तो इसको छोड़ देते हैं, ये पांच नंबर पिन कुछ काम में नहीं आता है। तो उसके बाद होता है थ्रेशोल्ड वोल्टेज, छह नंबर पिन होता है थ्रेशोल्ड वोल्टेज, मतलब इस जो ये जो हम ट्रिगर करेंगे उस जो उसका जो जो लाइट हमारा ऑन ऑफ होगा उसका जो ज्यादा और कम करेंगे, इसलिए हमारा छह नंबर पिन में थ्रेशोल्ड वोल्टेज को लिखा हुआ है। उसका जो सेवन नंबर जो पिन होता है हमारा डिस्चार्ज पिन, मतलब इसको चार्ज जो करेगा कैपेसिटर को और उसके बाद डिस्चार्ज भी करेगा कैपेसिटर को, तो उसका जितना जल्दी हम चार्ज करेंगे डिस्चार्ज करेंगे उतना ही जल्दी हमारा वो जो आउटपुट में आउटपुट दिखेगा कि ऑन ऑफ जैसे तरह होगा। तो इसलिए हमारा जो सात नंबर डिस्चार्ज वोल्टेज हो गया। तो ये आठ नंबर पिन होता है जब वीसीसी वोल्टेज, तो आपको पता चल गया होगा इस जो आठ पिन हो गया। तो उसके बाद उसका काम क्या होता है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे अच्छे से ये जो मेरा एक नंबर पिन से दो नंबर पिन को आपको एक कैपेसिटर लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे अच्छे से देखो, ये डायग्राम के मदद से मैं आपको बता देता हूँ, प्रैक्टिकल भी आपको बताऊंगा। ये जो हमारा कैपेसिटर होता है, तो यहाँ पे ये जो मेरा Breadboard होता है मैं इसको इंस्टॉल भी कर देता हूँ। Breadboard होता है, यहाँ पे मैं Breadboard का ऊपर मैं अभी कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि उसका ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो डाल चुका हूँ, वीडियो को पहले देख लीजिए, क्योंकि जो भी हम इलेक्ट्रॉनिक्स काम करेंगे ये Breadboard में मेन काम होता है टेम्पररी कनेक्शन के लिए। उसके बाद Verroboard और पीसीबी वो जो परमानेंटली काम करने के लिए। तो ये देखिए, तो यहाँ पे मैं कनेक्शन कर चुका हूँ। ये जो मेरा टाइमर आईसी को देखिए ये कनेक्शन हो गया। कनेक्शन होने के बाद यहाँ पे जो एक कैपेसिटर होता है, ये देखिए ये हमारा जो कैपेसिटर होता है, कैपेसिटर का पॉजिटिव नेगेटिव कैसे चुनेंगे, ये देखिए जो मेरा ब्लैक कलर कैपेसिटर ऐसे तरह आपको पकड़ना होगा। ये जो पोलर वाला बोल रहा हूँ क्योंकि उसका पॉजिटिव नेगेटिव है। तो ये जो ब्लैक कलर होता है, देखिए कैपेसिटर का एक ब्लैक कलर टर्मिनल होता है, इस ब्लैक कलर साइड में जो माइनस लिखा हुआ है, माइनस के साइड जो भी लीड हमारा निकलेगा वो हमारा नेगेटिव होगा और दूसरे वाला जो टर्मिनल होगा हमारा पॉजिटिव होगा। ऐसे तरह भी हम देखेंगे कि ये हमारा जो पॉजिटिव वाला साइड है हमारा बड़ा होगा। देखिए यहाँ पर ये देखिए पॉजिटिव साइड हमारा बड़ा है, तो इसको मैं इस तरह फोल्ड कर दिया हूँ, इसलिए हमारा छोटा दिख रहा है। देखिए ये मेरा पॉजिटिव और नेगेटिव होता है। तो इसको यहाँ पे कैसे तरह देंगे, ये जो एक नंबर सॉरी ये जो एक नंबर पिन और दो नंबर पिन में, एक नंबर पिन में आपको नेगेटिव देना पड़ेगा और दो नंबर पिन में आपको पॉजिटिव देना पड़ेगा। तो देखिए ये जो मेरा नेगेटिव हो गया और ये मेरा पॉजिटिव हो गया। देखिए यहाँ पे ये मेरा एक नंबर पिन होगा, एक नंबर पिन को नेगेटिव, ये मेरा नेगेटिव और दो नंबर पिन से हमारा पॉजिटिव। इसी तरह मैं कनेक्शन कर चुका हूँ, ये मैं टेम्पररी के लिए कनेक्शन कर रहा हूँ। उसके बाद जो हो गया दो नंबर पिन, दो नंबर पिन को हमारा जो ग्रीन कलर का जो मैं यहाँ पे वायर जिस तरह देख रहा हूँ, ये जो दो नंबर पिन के साथ मैं ये छह नंबर पिन को शॉर्ट करूंगा। तो यहाँ पे भी देखिए ये जो है मेरा जम्पर वायर, इसको मैं मतलब ये आसानी से कनेक्शन हो जाएगा इसके मदद से। तो ये जो मेरा दो नंबर पिन है, सॉरी हाँ सॉरी ये देखिए यहाँ पे दो नंबर पिन होता है, तो ये मेरा दो नंबर पिन है, दो नंबर पिन के साथ मैं कनेक्शन करूंगा यहाँ पे छह नंबर पिन। तो ये देखिए छह नंबर पिन यहाँ पे देखिए छह नंबर पिन का जो भी टर्मिनल होता है, तो यहाँ पे छह नंबर के साथ कनेक्शन कर दिया। तो ये कनेक्शन चला गया। तीन नंबर है हमारा आउटपुट। तो आउटपुट करने के लिए जो मैं ऑरेंज कलर तार लिया हूँ, तो ये देखिए तीन नंबर पिन के साथ मैं ये कनेक्शन कर दिया हूँ। ये मेरा आउटपुट करने के लिए रह गया, ये मेरा आउटपुट चला गया। तो आउटपुट होने के बाद उसके जो होता है चार नंबर पिन, चार नंबर पिन को हम ये जो आठ नंबर पिन के साथ शॉर्ट करेंगे। तो चार नंबर पिन को हम आठ नंबर पिन के साथ शॉर्ट करेंगे। तो इसी तरह देखिए ये जो है हमारा चार नंबर पिन, तो ये जो साइड में जो लास्ट में दिख रही है हमारा चार नंबर पिन, चार नंबर पिन को हम ये जो आठ नंबर पिन के साथ कनेक्शन करेंगे। तो जैसे तरह यहाँ पे कनेक्शन हो रहा है मैं उसी तरह शिफ्ट कर रहा हूँ। तो ये जो ज्यादा तार आप देखेंगे वो आपको घबराने का कोई जरूरत नहीं। तो ये सर्किट डायग्राम को अच्छे से देख लीजिए। तो इस तरह मैं रख रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। तो इसको लेकर आप आराम से उसको कनेक्शन करके आउटपुट खोल सकते हो। तो ये चार नंबर का बाद चला गया, उसके बाद हो गया छह नंबर पिन। छह नंबर पिन का तो डायरेक्ट जो दो नंबर की पिन के साथ कनेक्शन हो गया है। तो यहाँ पे ये जो रजिस्टर एक है, तो रजिस्टर का जो वैल्यू होता है हमारा वन के का रजिस्टर। तो ये देखिए ये जो है हमारा वन के का रजिस्टर, तो वन के रजिस्टर मेरा आठ नंबर और सात नंबर बीच में लगेगा। तो ये जो मेरा लास्ट वाला जो टर्मिनल होता है आठ नंबर और ये जो सात नंबर होता है, ये जो आठ नंबर और सात नंबर के बीच में हमारा, ये देखिए मैं थोड़ा कनेक्शन कर देता हूँ। ये देखिए आठ नंबर के सात नंबर बीच में मेरा वन के रजिस्टर कनेक्शन हो गया है। होगा हो जाने के बाद हमारा टोटल सर्किट कंप्लीट होगा और बचा हुआ है हमारा वेरिएबल रजिस्टर। तो वेरिएबल रजिस्टर का जो कैसे तरह होगा, सात नंबर और छह नंबर के साथ हमारा वेरिएबल रजिस्टर कनेक्शन होगा। तो ये जो हमारा हो गया वेरिएबल रजिस्टर। तो आपको मन में डाउट होगा कि ये वेरिएबल रजिस्टर का तो, तो रजिस्टर का हमारा दो टर्मिनल है। तो दो टर्मिनल है मतलब उसका एक इनपुट रहेगा और आउटपुट रहेगा। तो इसी तरह आप तीन टर्मिनल कैसे तरह हम यूज़ करेंगे। तो दोस्तों इसका ऊपर मैं डिटेल से एक वीडियो बनाऊँगा। तो इलेक्ट्रॉनिक्स का मेरा वीडियो का प्लेलिस्ट में जाइए, प्ले चेक कीजिए मेरा वीडियो को, चाहे विजिट कीजिए। उसके बाद एक प्लेलिस्ट आपको मिलेगा। प्लेलिस्ट में आपको देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स का ऊपर एक प्लेलिस्ट में बनाया हूँ। तो उसी प्लेलिस्ट में देखिए ये जो वेरिएबल रजिस्टर का एक वीडियो मैं अभी तक डाल नहीं रहा हूँ, तो आगे भी मैं डालूँगा। तो उसका मैं यहाँ पे थोड़ा बता देता हूँ और उसका ऊपर डिटेल्स में बताऊंगा कैसे तरह ये काम करता है। तो इसका जो बीच वाला टर्मिनल है हमारा आउटपुट, तो इस बीच वाला टर्मिनल को एक कनेक्शन देना पड़ेगा, इसका कॉमन होता है। तो उसके बाद ये दोनों तरफ होता है, ये जो बचा हुआ जो दो, दो साइड में दो तार आपको निकल रहा है, तो आपका मर्जी आप कैसे तरह लगाएंगे। इस साइड भी आप लगा सकते हो, इस साइड भी आप लगा सकते हो। बात ये होता है कि इस साइड हम लगाएंगे, ये जो बाएं तरफ जो बीच वाला टर्मिनल ब्लू कलर जो तार चला गया, बीच वाला टर्मिनल का जो, जो बाएं तरफ जो होता है, इसका काम होता है कि ये जो हम रेगुलेट करेंगे तो ये दाहिने तरफ घुमाएंगे ये जो नॉब को, तो ये हमारा जो टेन के रजिस्टर होता है, ये हमारा हंड्रेड ओम मतलब वन ओम से लेकर हंड्रेड सॉरी टेन के का जो रजिस्टर रेजिस्टेंस होता है, इसको हमारा कम ज्यादा कर सकते हैं। इसका अंदर इसको इसी तरह नॉब को घुमाएंगे तो हमारा जो वोल्टेज आएगा, तो ये सॉरी ये जो करंट हमारा अपोज करेगा, जो रेजिस्टेंस वैल्यू होता है वो जो दो सौ हमारा जो ये जो वेरिएबल रजिस्टर फिक्स रजिस्टर होता है, तो उसका वैल्यू होता है कि हंड्रेड ओम, दो सौ ओम, तीन सौ ओम को इस तरह होता है। तो इसका मदद से हम जीरो ओम से हम टेन के के जो भी वैल्यू होता है इसको हम एडजस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो इनपुट मैं लूंगा इस ये दोनों साइड को लूंगा, तो मैं इस साइड भी ले सकता हूँ, इस साइड भी ले सकता हूँ, मेरा मर्जी जो आपका मर्जी इस तरह आप ले सकते हो। तो इसका कनेक्शन कैसे करेंगे, सात नंबर और छह नंबर पिन के साथ। तो सात नंबर पिन के साथ तो यहाँ पे मैं कनेक्शन कर देता हूँ। तो ये मेरा सात नंबर का पिन चला गया। तो ये तार थोड़ा पतला है इसलिए इसे अच्छे से घुस नहीं रहा है। और ये सात नंबर चला गया और ये मेरा छह नंबर पिन चला गया। इसी तरह मेरा कनेक्शन हो जाएगा। तो मैं कनेक्शन करके भी वो दिखा देता हूँ। ये जो यहाँ पे इसी तरह कनेक्शन करना पड़ेगा, ये कनेक्शन हो गया और यहाँ पे हमारा वेरिएबल रजिस्टर चला गया। उसके बाद दोस्तों देखिए ये जो दूसरा वाला जो टर्मिनल होता है उसको कहाँ पे भी कनेक्शन करने की कोई जरूरत नहीं। इसका आप नेगेटिव जो नेगेटिव सप्लाई मतलब जो नेगेटिव हम इनपुट देंगे वहीं पे भी कनेक्शन कर सकते हो और उसको भी ऐसे तरह छोड़ सकते हो। तो उसके बाद जो होता है ये हमारा लोड होता है। तो ये सर्किट आपको ये कनेक्शन कर देने के बाद फिर से आपको चेक करना होगा कि किस तरह हम कनेक्शन कर रहे हैं। तो उसको चेक करने के बाद आपको ये लोड देना पड़ेगा। तो लोड कैसे तरह देंगे, तो पहले उसको इनपुट देंगे। तो इसका जो पावर सप्लाई इसको देंगे। तो पावर सप्लाई कैसे तरह देंगे अच्छे से देखो। ये जो हमारा पावर सप्लाई होता है ट्वेल्व वोल्ट का पावर सप्लाई होता है। तो ट्वेल्व वोल्ट जो पावर सप्लाई इसका हमारा पॉजिटिव और ये हमारा नेगेटिव। तो मैं इसको क्या बताया कि फाइव वोल्ट पॉजिटिव, फाइव वोल्ट से ट्वेल्व वोल्ट। तो हमारा जो ये अडेप्टर है, ये जो मेरा अडेप्टर है ट्वेल्व वोल्ट वन एम्पियर का अडेप्टर है। ये जो मेरा अडेप्टर है ट्वेल्व वोल्ट वन एम्पियर का अडेप्टर है। तो यहाँ पे तो आपके मन में डाउट होगा कि टू एम्पियर देंगे तो क्या होगा। टू एम्पियर, वन एम्पियर से हमारा बारह बारह वोल्ट वन एम्पियर की मदद से हम बहुत सारा लाइट को हम कंट्रोल कर सकते हो। हम जो मान लो कि हम एसी जो होता है, एसी वाला जो कंपोनेंट होता है, एसी में जो जलता है लाइट वगैरह, तो उसको रिले के मदद से हम यूज कर सकते हो। तो वन एम्पियर आपको बहुत ही बढ़िया होगा, वन एम्पियर बहुत ही काफ़ी है आपको उसको चलाने के लिए। तो ये पॉजिटिव जो सप्लाई होगा मैं आठ नंबर पिन में कनेक्शन करूंगा। तो मेरा टाइमर का आठ नंबर पिन के साथ ये मैं पॉजिटिव कनेक्शन कर दिया हूँ। और ये जो नेगेटिव टर्मिनल हो गया, नेगेटिव के साथ मैं यहाँ पे जो छह नंबर सॉरी एक नंबर पिन होता है टाइमर का, तो एक नंबर के साथ मैं कनेक्शन करूंगा। तो ऐसे तरह कनेक्शन कर दूंगा। कनेक्शन कर देने के बाद पावर सप्लाई ऑन कर देना। तो मैं फिर से एक बार कनेक्शन कर रहा हूँ, क्योंकि जो मेरा मोटा वाला तार होता है तो इसको थोड़ा छोटा करके मैं आपको कनेक्शन करके दिखा। तो दोस्तों यहाँ पे देखो मैं ऑलरेडी कनेक्शन कर चुका हूँ। तो ये जो मेरा जो एडेप्टर होता है, तो एडेप्टर का जो पॉजिटिव साइड है तो उसको मैं जम्पर वायर के मदद से कनेक्शन कर चुका हूँ, क्योंकि ये मेरा जो ढीला होके ये खोल जाता था, तो इसलिए मैं इसको डायरेक्ट कनेक्शन कर चुका हूँ जो डम्पर जम्पर वायर के साथ, और नेगेटिव को इसी तरह मैं कनेक्शन कर चुका हूँ। ये जो मेरा एडेप्टर के साथ कनेक्शन कर चुका हूँ। तो इसको जो आउटपुट निकलेगा, तो दोस्तों ये हमारा एलईडी है, तो एलईडी का जो ये मेरा ट्वेल्व वोल्ट का एलईडी होता है, तो हम इनपुट जैसे तरह देंगे, मान लो कि हम नौ वोल्ट इनपुट देते हैं तो उसी हिसाब से हमका नौ वोल्ट नौ वोल्ट का लोड चाहिए और उसके ज़्यादा हमारा चाहिए। मान लो कि यहाँ पे नौ वोल्ट आ रहा है तो आपको बारह वोल्ट देना पड़ेगा। यहाँ पे आपको फाइव वोल्ट का लोड देंगे तो ये हमारा जो लोड खराब हो सकता है, तो आपको उसको सावधानी से देखना पड़ेगा। और यहाँ पे जो हमारा आउटपुट निकल रहा है, देखिए दोस्तों यहाँ पे जो मेरा टाइमर का आउटपुट निकल रहा है, मैं डायग्राम के बता रहा था कि हमारा आउटपुट होता है, तो आउटपुट जो होता है तो यहाँ पे मैं लोड का पॉजिटिव दे रहा हूँ। तो देखिए लोड का जो पॉजिटिव होता है यहाँ पे दे रहा हूँ, और इसका जो नेगेटिव होता है, तो इसका जो नेगेटिव होता है तो यहाँ पे मैं उसको नेगेटिव को, ये जो डायरेक्ट हमारा पावर सप्लाई आ रहा है ना, ये देखिए यहाँ पे जो पावर सप्लाई आ रहा है नेगेटिव के साथ, तो डायरेक्ट हमारा नेगेटिव के साथ मैं यहाँ पे कनेक्शन कर दूंगा। तो इसका जो लोड का जो नेगेटिव कनेक्शन, तो डायरेक्ट यहाँ पे नेगेटिव के साथ कनेक्शन कर दूंगा। तो इसको कनेक्शन करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए कनेक्शन मैं कर चुका हूँ। तो कनेक्शन कर देने के बाद यहाँ पे मैं पावर सप्लाई ऑन करूंगा। तो मैं बार बार भी आपको बता रहा हूँ, तो आप नया इसको सर्किट को बना रही है तो एक बार इसको कनेक्शन कर दीजिए। उसके बाद ये जो डायग्राम मैं बताया हूँ ना, तो उसी डायग्राम के आपको फिर से एक बार देखो और ये जो हमारा सर्किट को अच्छे से और से फिर से एक बार चेक करो, तो आपको मान लो कि आपको पता चल गया है कि हमारा सर्किट ठीक है। उसके बाद इसको पावर सप्लाई देना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं पावर सप्लाई ऑन कर दिया हूँ। देखिए मेरा ये जो लाइट ग्लो कर रहा है, थोड़ा मैं लाइट ऑफ कर देता हूँ। यहाँ पे देखो ये जो मेरा लाइट होता है इधर जिग जैग तरह जैसे तरह हो रहा है, तो ये ऑन ऑफ ऑन ऑफ इस तरह हो रहा है।
तो इसको मैं ज़्यादा और कम करूँगा। तो थोड़ा लाइट भी ऑफ़ कर देखिए यहाँ पे थोड़ा देखा देता हूँ, ये जो मेरा वेरिएबल रजिस्टर है, इसको मैं इसका नॉब को मैं इसी तरह बाएँ तरफ़ घुमाऊँगा तो ये थोड़ा स्लो हो रहा है। इसका जो ऑन ऑफ़ हो रहा है स्लो हो रहा है। तो इसको मैं दाहिने तरफ़ घुमाऊँगा। यहाँ पे देखो, दाहिने तरफ़ जिस तरह मैं घुमा रहा हूँ, क्योंकि उसका रेजिस्टेंस उसका ज़्यादा हो रहा है तो ये मैं बाएँ तरफ़ रखा था तो ये हमारा मान लो कि टेन ओम के, टेन ओम से ट्वेंटी ओम के ये रहा था। तो यहाँ पे जैसे तरह मैं दाहिने तरफ़ घुमाऊँगा तो इसी तरह ये इंक्रीज होकर चला गया, मान लो कि hundred ohm, two twenty ohm और थ्री थर्टी थ्री ट्वेंटी ओम, पाँच सौ साठ ओम या पाँच सौ ओम के इसी तरह घूमेगा। उसके बाद वन के, वन पॉइंट टू के ऐसे तरह ये दाहिने तरफ़ जैसे तरह घुमाएँगे, लास्ट में आपको टेन के होगा। तो रेजिस्टेंस इसका जितना ज़्यादा होगा उसी हिसाब से ये जो ऑन ऑफ़ होगा उतना उतना ही स्पीडी होगा। तो रेजिस्टेंस हमारा कम हो जाएगा तो उसी हिसाब से हमारा जो जो ऑन ऑफ़ होगा उसका स्पीडी होता है तो इसका ऐसे तरह ऑन ऑफ़ होगा। तो देखिए ऐसे तरह जैसे तरह चल रहा है उसी हिसाब से हमारा बाइक का जो इंडिकेटर होता है ऐसे तरह ऑन ऑफ़ हो रहा है। तो ऐसे तरह हो रहा है क्योंकि इसका ट्वेल्व वोल्ट होता है तो ऐसे तरह उसको फिक्स करके रख देते हैं। तो हमको चाहिए कि जिगजैग करने के लिए, तो देखिए हमारा इसी तरह आपको जिगजैग करना पड़ेगा। तो जिगजैग करने के लिए हमारा इसी तरह आपको नॉब को ऐसे तरह घुमाएँगे तो इसी तरह जिगजैग होगा। तो और एक इंटरेस्टिंग चीज आपको बताऊंगा, तो यहाँ पे अच्छे से देखो, ये तो मैं एक लाइट बना, एक लाइट इसको कनेक्शन कर चुका हूँ, तो ये एक लाइट हमारा ऑन ऑफ हो रहा है। तो मान लो कि मैं एक इसका सर्किट के मदद से हम और एक चीज भी बना सकता हूँ। ये जिस टाइम वो ऑफ होगा, ये देखिए अच्छे से, ये जो सर्किट जिस side
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
जिस टाइम ऑफ होगा उसी तरह इसी सर्किट को लेकर और एक दूसरा वाला एक एलईडी होता है वो ऑन होगा, और वो जब ऑफ होगा ये ऑन होगा। तो इसी तरह एक दो एक दो ऐसे तरह करके हो सकता है। तो इसको कैसे तरह कनेक्शन कर रहा हूँ अच्छे से देखो। तो इसको लोड करने के लिए यहाँ पे मैं ये जो ट्वेल्व वोल्ट का और एक दूसरा वाला एलईडी लगा रखा हूँ। ये देखिए, ये जो ट्वेल्व वोल्ट का मेरा बाइक जो वो बाइक का भी इसी तरह डेकोरेशन करने के लिए, तो बाइक में भी लगाते हैं ये जो लाइट। तो ये वाला ट्वेल्व वोल्ट होता है, इसका जो पॉजिटिव होता है ये और मेरा नेगेटिव होता है। तो इसका मैं क्या लिखा था, ये जो आउटपुट जो मेरा जो डायग्राम आपको बता रहा था, तो इसका आउटपुट होता है पॉजिटिव और नेगेटिव निकलता है। तो यहाँ पे मैं पॉजिटिव दिया हूँ, तो इसका जो दूसरा वाला टर्मिनल नेगेटिव के साथ कनेक्शन किया हूँ, ये लाइट हमारा जल रहा है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, तो इस साइड के जो आउटपुट निकल रहा है, इस आउटपुट के ये जो लाइट का मैं पॉजिटिव दिया हूँ, तो इस लाइट का मैं नेगेटिव कनेक्शन करूंगा। तो नेगेटिव कनेक्शन कर देने के बाद इसका जो पॉजिटिव होता है ये हमारा डायरेक्ट पावर सप्लाई का पॉजिटिव के साथ कनेक्शन होगा। कनेक्शन होने के बाद कैसे तरह ब्लिंक कर रहा है मैं आपको कनेक्शन करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, कनेक्शन आपको फिर से मैं बता देता हूँ। इसका जो आउटपुट होता है, ये जो मेरा जो ऑरेंज कलर का तार होता है, तो इसका जो आउटपुट एक जो लोड का पॉजिटिव के साथ कनेक्शन कर रहा हूँ, मान लो कि ये मेरा एक नंबर लोड है, तो एक नंबर लोड का पॉजिटिव के साथ ये आउटपुट कनेक्शन कर चुका हूँ, और उसका जो दूसरा वाला लोड जो टर्मिनल होता है एक नंबर लाइट का, इसका नेगेटिव के साथ कनेक्शन कर चुका हूँ। और यहाँ पे क्या करूंगा, दूसरे वाला जो एलईडी होता है उसका नेगेटिव को मैं यहाँ पे लोड जो आउटपुट टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर चुका हूँ, और उसका पॉजिटिव को साथ डायरेक्ट लोड में साथ कनेक्शन कर चुका हूँ।
यहाँ पे देखो, देखिए कैसे तरह ब्लिंक कर रहा है। ये देखिए एक दो, ये जो जिस टाइम ये ऑफ हो रहा है वो ऑन होता है, वो ऑन जिस टाइम वो ऑन होता है ये ऑफ होता है। तो इसी तरह मैं जो जितना ही ब्लिंक करूंगा ये एक दो एक दो इस तरह ब्लिंक कर रहा है। तो ऐसे तरह आपको सर्किट बना सकते हो। तो यहाँ पे 12 वोल्ट आपको निकल रहा है, तो इस टाइम आपको बजर भी लगाएंगे तो बजर भी जैसे तरह काम करेगा। और दोस्तों इसका कनेक्शन हो गया, तो इसको मैं इसको पीसीबी पे जो सॉरी मेरे पे जो Verroboard होता है तो Verroboard के हमारा ब्रेड Verroboard के साथ कनेक्शन करके आपको दिखा देता हूँ। तो ऐसे तरह इसको ठीक सिर्फ इसको सोल्डरिंग करना होगा। सोल्डरिंग कर देने के बाद आपको सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। तो उसको सोल्डरिंग में पहले से करके रखा हूँ, तो आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। और दोस्तों इसका कनेक्शन आपको पता चल गया ना, तो मैं फिर से एक बार आपको यहाँ पे बता देता हूँ। इसका जो आउटपुट निकल रहा है, जो टाइमर का एक आउटपुट निकल रहा है, ये मेरा आउटपुट हो गया। तो ये जो मेरा आउटपुट होता है हमारा, मान लो कि ये मेरा एलईडी एक होता है, तो ये मेरा एक एलईडी होता है, तो ये मेरा एलईडी होता है, ये मेरा 12 वोल्ट का एक एलईडी होता है और इस साइड में हमारा 12 वोल्ट का एक एलईडी होता है। तो यहाँ पे अच्छे से देखो, ये भी मेरा 12 वोल्ट का एक एलईडी होता है। तो डायरेक्ट 12 वोल्ट में ये चलेगा। ये हमारा नेगेटिव हो गया, ये हमारा पॉजिटिव हो गया और ये हमारा पॉजिटिव हो गया और इस साइड हमारा नेगेटिव हो गया। ये जो टर्मिनल होता है ये हमारा पॉजिटिव और नेगेटिव और ये मेरा पॉजिटिव और नेगेटिव। इस तरह देखिए, तो इसका जो पॉजिटिव को, इस एलईडी को पॉजिटिव को, इस जो आउटपुट निकल रहा है टाइमर, टाइमर आउटपुट हो गया यहाँ पे। तो ये जो टाइमर का आउटपुट ये हमारा चला गया। तो आउटपुट के साथ इस एलईडी को पॉजिटिव को कनेक्शन कर दीजिए, इस एलईडी को नेगेटिव कनेक्शन कर दीजिए। नेगेटिव कर देने के बाद हमारा जो लोड आएगा, तो टाइमर को चलाने के लिए जो भी हम लोड देते हैं, मान लो कि सॉरी हम जो पावर सप्लाई देते हैं, पावर सप्लाई मतलब पीएस हम लिख देते हैं, तो इसका जो पॉजिटिव होता है एक और इसका नेगेटिव होता है एक, तो ये मेरा नेगेटिव और ये मेरा पॉजिटिव। इस जो पावर सप्लाई आता है उस पॉजिटिव के साथ हमारा इस साइड का पॉजिटिव के साथ कनेक्शन कर देंगे। इस एलईडी का पॉजिटिव, ये नेगेटिव तो ऑलरेडी यहाँ पे कनेक्शन हो चुका है। और ये जो एक नंबर एलईडी होता है, एक नंबर एलईडी का ये मेरा एक नंबर एक एलईडी होता है, ये मेरा एक दो नंबर एलईडी होता है। तो दो नंबर जो लोड होता है तो उसका जो नेगेटिव होता है उस नेगेटिव को ये पॉजिटिव पहले से लोड जो टाइमर के साथ कनेक्शन हो चुका है और ये नेगेटिव को डायरेक्ट हम यहाँ पे नेगेटिव कर देंगे। तो इसी तरह ये कनेक्शन हो जाएगा। तो इसी तरह हमारा ब्लिंक होगा, ये जो जिस तरह हो रहा है एक दो एक दो इसी तरह करते। तो आप एक एलईडी लगाएंगे तो एक एलईडी भी लगा, लगा सकते हो। तो इसी तरह आपको बनाना पड़ेगा। तो दोस्तों वीडियो तो ज़्यादा लंबा हो गया है, तो आपको अच्छे से समझने के लिए ये वीडियो मैं ऐसे स्लो स्लो करके बता रहा हूँ, तो आपका मर्जी जैसे तरह आप देखेंगे। तो देखिए दोस्तों, मैं इसको पीसीबी के साथ कनेक्शन करके आपको थोड़ा दिखा देता हूँ कैसे तरह ये ब्लिंक कर रहा है। तो ये इतना ही छोटा हो गया है, तो ये आपको दिख रही है ये बड़ा वाला, तो ये इतना ही छोटा हो गया है। और ये और भी इसको कटिंग कर देंगे तो ये साइड में भी ये और भी छोटा हो जाएगा। तो यहाँ पे जो भी हम इंस्टॉल करेंगे जहाँ पे भी, तो इसके लिए थोड़ा जगह, जो उसका थोड़ा जगह चाहिए।
तो इसलिए मैं इसी तरह कनेक्शन कर चुका हूँ। तो इसका कनेक्शन मैं बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे तो मैं दो टर्मिनल निकाल रहा हूँ, जो ये पर्पल कलर का तार है और ये पिंक कलर का तार है। तो ये मेरा पॉजिटिव इनपुट होगा और ये मेरा नेगेटिव इनपुट होगा। और यहाँ पे जो कनेक्शन करके रखा हूँ ये मेरा पोटेंशियोमीटर, ये देखिए दो टर्मिनल में लगा कर रखा हूँ। तो ये मेरा टेन के का पोटेंशियोमीटर हो गया। तो पोटेंशियोमीटर होने के बाद यहाँ पे तो दूसरा वाला जो तार होता है ये मेरा आउटपुट निकलेगा। ये जो ग्रीन कलर का जो तार होता है, हरा वाला जो तार होता है, ये मेरा जो यहाँ पे देखिए आउटपुट जैसे देख रहे हैं ना, डायग्राम जो दिख रहा था आउटपुट, तो उसी आउटपुट मेरा ये ग्रीन कलर का तार हो गया। तो इसको यहाँ पे कनेक्शन कैसे करेंगे तो देख लीजिए। तो इसका पॉजिटिव हो गया, तो मैं एडेप्टर के साथ पॉजिटिव को पॉजिटिव कनेक्शन कर दूंगा। ये देखिए पॉजिटिव को पॉजिटिव और ये मेरा नेगेटिव को नेगेटिव कनेक्शन कर दिया हूँ। तो ये देखिए पॉजिटिव को पॉजिटिव और नेगेटिव को नेगेटिव कनेक्शन कर दिया हूँ और ये मेरा आउटपुट है। तो आउटपुट में क्या करूँगा तो दोस्तों इस आउटपुट में मैं बताऊंगा कि यहाँ पे मैं कनेक्शन करूंगा, ये मेरा एक एलईडी लगाऊंगा तो बाइक और जो कार वगैरह का जो इंडिकेटर होता है ना, उस वो कैसे तरह जो जल रहा है तो इसको मैं बताऊंगा तो कनेक्शन करके। तो ये मेरा आउटपुट हो गया। तो इसका जो आउटपुट मैं यहाँ पे नेगेटिव कनेक्शन दूंगा या पॉजिटिव कनेक्शन दूंगा। तो मैं यहाँ पे पॉजिटिव कनेक्शन दे दिया हूँ। तो इस आउटपुट पे, इस आउटपुट के साथ मैं पॉजिटिव कनेक्शन किया हूँ, तो इसका जो नेगेटिव होगा तो यहाँ पे नेगेटिव के साथ कनेक्शन करूंगा डायरेक्ट पावर सप्लाई के साथ। जो भी लोड देंगे इसी तरह हम कनेक्शन करेंगे। तो ये चला गया। ये मेरा ट्वेल्व वोल्ट जो एलईडी मान लीजिए, ये मेरा एक साइड का इंडिकेटर होता है। तो ये इंडिकेटर तो थोड़ा खस गया है, तो इसी तरह फोल्ड कर दीजिए। तो ये मेरा इंडिकेटर मान लो। उसके बाद मैं एक बजर लगाऊंगा। यहाँ पे देखिए ये मेरा एक बजर है, तो ये बजर के साथ मैं कनेक्शन करूंगा। तो बजर को इसका जो पॉजिटिव होता है तो पॉजिटिव को मेरा एलईडी के साथ पॉजिटिव कनेक्शन कर दिया हूँ। ये मेरा बजर है, ये नाइन वोल्ट से ट्वेल्व वोल्ट तक चलेगा ये जो बजर है हमारा। तो ये मार्केट भी आपको मिल जाएगा। तो देखिए ये हो गया। तो यहाँ पे देखो मेरा बजर हो गया और एलईडी हो गया। तो यहाँ पे कैसे तरह ये काम कर रहा है, तो यहाँ पे ऑन कर दूंगा तो कैसे तरह ये जल रहा है और कैसे तरह ब्लिंक हो रहा है, वो साउंड कैसे दे रहा है, इस तरह आप अच्छे से देखो। ये थोड़ा कम हो गया है। तो ये देखिए यहाँ पे ऑन ऑफ मेरा
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी।
मान लो कि आप बाइक का जो इंडिकेटर होता है ऐसे तरह ब्लिंक हो रहा है। देखिए बजर भी जल, बजर भी बज रहा है और इस साइड में आपको लाइट भी दिखेगा। ये देखिए मैं यहाँ पे जितना कमाऊंगा तो इसी हिसाब से स्लो होगा और जितना ज़्यादा करूँगा उसी हिसाब से ये स्पीडी से ये चलेगा लाइट के साथ, और ये बजर भी चलेगा। देखिए अच्छे से। तो दोस्तों ये तो था मेरा इस वीडियो का जो मकसद था। तो आपको टाइम और आईसी लगा जा, यहाँ पे मैं 12 वोल्ट लगाकर ये जो 12 वोल्ट लोड लगाकर आपको दिखा रहा हूँ। तो आप चाहते हैं तो यहाँ पे एक रिले लगाकर आपको 220 वोल्ट एसी भी आप लगा सकते हो, क्योंकि ये मेरा बेसिक चीज़ है। तो आप डीजे लाइट जो बनाएंगे तो ये मेरा बेसिक सर्किट है, तो इसी सर्किट को लेकर आप हम एक जिगजैग वाला डीजे लाइट भी बना सकते हो। तो इसका आप पहले कनेक्शन कर दीजिए, उसके बाद आगे जो भी मैं डालूंगा वीडियो तो उसी सर्किट को लेकर मैं जो भी लाइट बनाऊंगा, जो लाइट का जो वीडियो बनाऊंगा तो उसी वीडियो में मैं ये नहीं बताऊंगा, ये आपको पहले ये बता दिया हूँ। तो ये मेन सर्किट आप देख लीजिए, तो वो वाला सर्किट आपको पता चल गया। तो दोस्तों इस वीडियो में कुछ डाउट है मुझे नीचे कमेंट करके बताना। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो यहाँ पे Subscribe करो और पास में जो बेल आइकन है उसको दबाकर ऑल वाला आइकन को दबाओ। और दोस्तों फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए तो उनके पास भी आपको कुछ नॉलेज आ जाएगा कि इसका ऊपर किस तरह काम कर रहा है। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वाला वीडियो में कुछ नया लेकर। इस वीडियो में रहता हूँ। Thank you दोस्तों।